चीन ने किया दावा, उसने बना लिया एक आर्टिफिशल सान्यने की एक नकली सूरज, जो कि चीनियों के हिसाब से है असली से दस गुना अधिक शक्तिशाली, कितनी सचाई है चीन के इस दावे में, जानने के लिए बने रही है इस विडियो के आंग तक, चीन हमेशा ही पोच से दुनिया को चौकाता है पर एजवार चीन ने जो किया है उसके वज़ए से पूरी दुनिया है चीन ने दावा किया है कि उसने अर्टिफिशल संट बना लिया है और यह और इस पर मौसम का असर होगा, कहने का मतलब है कि सूरज से आपको हर समय एक जैसी उर्ज़ इस प्रयोग के बारे में और डीटियल में जाने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखे, सबसे पहले यह जानना जरूरी है, क्या आखिर चाइना को नकली सूरज बनाने की जहुरत क्या है, देखे, सूरज की उर्ज़ा से बिजली उत्पन की जा सकते है, सूरज की गर्म और ये रिनुवेबर एनरजी सोर्स है, अब तब ये उर्जा का वो मीडियम जिसकी उर्जा कभी खत नहीं हो सकता, अब चाइना को हर चीज़ पर अपना अधिकार चाहता है, तो बस उसे अपना खुद का सूरज ही बना लिया, और उसने 2006 से ही ऐसे प्रोज़ेक्ट पर का और इसने हाल ही में एनरजी जनरेट करने का नया रेकॉर्ड कायम कर दिया, इसने 100 सेकंड तक 120 मिलियन डिगरी सेल्सियस का टेंपरिचर उत पर ने किया था, ये तापमान सूरज की तापमान से दर्स बुने से ली काफी ज्याद है, धरती बलास तक किसी भी देश में इतन ज्याद अरिफिशल टेंपरिचर को पैदा नहीं किया जा सका है, और इसके बाद अगले 20 सेकंड में ये टेंपरिचर 160 मिलियन डिगरी सेल्सियस तक पहुंच किया, इसे बनाया गया इंसिच्चूट अफ ग्लासमा फिजिक्स ऑफ द चाइना क्याडमी ऑफ साइंस ते, ज जान लीजे, ये एक नूखिलियर रियाक्टर है, और इसमें नूखिलियर फिजिजन के मेथड पर काम किया जाता है। नूखिलियर फिजिन से ही सोरज को उर्जा मिलती है है। जिसके वजह से ऐसा प्लासमा पैदा होता है, जिसमें हाड erogen के isotopes, deuterium और tritium आपस में fuse होक अपने आप और इस मेथड को यूज करके चाइना ने आर्टिफिशल सन को डिजाइन किया है और यह आइडिया है ली मियाओ का जो की शेंजेन के साथन युनिवर्सिटी और साइन्स टेक्नोलोजी के फिस्क डिपार्टमेंट की डिरेक्टर है लेकिन चाइना ही पर नहीं र अब अग्यानिकों को अमीर इस रिवाइस के मदद से शक्ति शाली क्लीन एनरजी सोर्स का खनन किया जा सकेगा इस रियाक्टर में शक्ति शाली मैगनेटिक फील्ड का इस्तमाल गर्म प्लाजा को फ्यूज करने और 15 करोल डिगरी सलसियस के ताप पान तक पहुचने के लि करते हैं और इसमें किसी अक्सिडेंट की संभावना या डॉमिक माटीरियल की चोरी का खतर नहीं होता इससे फॉसिल फ्यूल पर हमाद निर भरता कम होगी इसके लावा चीन के वाग्यानिकों ने ये भी दावा किया है किसे पैदा होने वाली नुकलर एनरजी को इन्वार चित भी और बड़ भी उसी तरह इस प्रोजेक्ट के भी कुछ बैड एफेक्ट्स भी है अच्छों के साथ साथ इस बोजेक्ट में बड़े बड़े नुक्लियर रियाक्टर का उप्योग किया जा सकता है और किया जा रहा है इसे निकलने वाला नुक्लियर वेस्ट इंसानों के लिए काफी खतरनाक है दोस्तो आर्टिविशल सन मनाने का सपना 1985 में 35 देशों ने मिल कर देखा था इन देशों में इंडिया भी शामिल था इनने प्लान बनाया था कि अगाड़े शिचल सन परिस में बनाया जाए जिसे आईटर नाम भी दिया गया था इसका पूरा नाम है इंटरनाशनल फ्यूजन रिसेर्च और इंजिनरिग लेकिनि आज तक एक सपना ही है आगे नहीं बढ़ सका सपने से और वहीं चाइना अपने तीन सूर्य बना चुका है वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि चीन अकेला ऐसा देश नहीं जो अपना सूरज बना रहा है फ्रांस भी ऐसे एक प्रजेक्ट पर काम कर रहा है बता जा रहा है कि फ्रांस का प्रजेक्ट दोहजार पच्छीस में पूरा होगा इसके लावा कोरिया भी के एस टी ए आर के जरीए क्रित्रिम सूरज बनाने में काम्याब हुआ है जिससे 20 सेकंड के लिए 10 करोड डिग्री सेल्सी असलाप मांस थिर किया गया था पर ये तो सच है ये कहीं न कहीं इस रेस में चीन पूरी दुनिया में बाजी मान लेगा है दोस्तों चीन हमेशा सहीं पूरी दुनिया पर कामिस हो सके ऐसा ख़वाब देखता है और टेक्निक की मामले में अमेरिका और जापान से आगे रहना चाहता है चीन का ये नकली सूरज उसके स्क्वाब को पूरा करने में काफी हद तक मददगार साबित हो सकता है इस पूर्जेक्ट से चीन अपनी उज़ा जरूरतों के क्षेतर में आत्मे निर्वर हो जाएगा खास बात ये है कि चीन कोई सफलता तब मिली है जब ऐसा दावा किया जा रहा है कि सूरज की लौशनी कम होती जा रही है खुद नासा भी इस बात के पुष्टी कर चुका है नासा के नुसार अकाश गंगा के दूसरे तारों के तुलना में सूर्य जल्दी कमजोर हो रहा है और इस वज़ा से धर्ती पर आइस एच का खत्रा लगातार बना हुआ है ऐसे में नकली सूरज की इस खोच से काफी उम्मीदे की जा सकती है दोस्तों चीन का एक और महत्वकांशी प्रजेक्ट अभी लाइन में और वो है अर्टिफिशल मून बनाने के अर्टिफिशल चांग प्रित्रिम चंद्रमग जियान चीन नकली सूरज बनाने के साथ साथ नकली चांग बनाने की तैयारी में भी जोटा है जिसे अंत्रिक्ष में साटलाइट के रूप में स्थाफिट किया जाएगा और वो भी एक चांग नहीं बलकि तीन तीन चांग और ये तीनो चांद इस तरह से स्थाफिट की अग्राएंगे तो इनके पोजिशन कुछ इस तरह की होगी तो इनके रौशनी दुनिया के हर कोने में पहुँचेगी और फिर दुनिया में कभी अंधेरा नहीं होगा खास बात ये हैं कि चीन का इस अपना भी जल्दी पूरा होने वाला है 2022 तक इसे लांच करने की योजन है चीन से आ रहे खबरों की माने तो ये चांद एक तरह के शीशे से बने उपग्रह होगी इससे टकरा कर सूरी की किरने धर्थी पर पहुंच सकेंगी ये उपग्रह धर् कारी आपको कैसे लगी हमें ज़रूर बताए और ये भी बताना ना भूले कि आप प्रकृति की साथ इस किसम का खेलवार हमें करना चाहिए या नहीं ये सवाल सभी से पूछने के लिए इस वीडियो को जितना हो सके शेर करें फेस्टूप पर यूट्टूब पर शेर करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सब का इस वीडियो के अंतक बिन रहने के लिए दिल से निभाए